गोड़ मॉनिंग गाइज वेलकम बेक टू माइज चैनल आज है 29 अब अप्टूबर 2023 और आज मैं जा रहा हूँ सोन भद्र डिस्टिर्ट एस्प्लोर करने श्री रेनू के स्वर महादेव मंदिर भाई आ गये यहां चोटे वाले गेट से एंट्री किये हैं कि एंट्री करने पाद यह देखो कि यह पूरा कि वीव है कि देख रहे हो ना कि यह सामने चड़के अंदर जाना है कि हो चलो चलते अंदर एक नंबर भाई इदो को सामने लिखा है ओ अचलो अंदर चल रहे हैं लगना नहीं लगना पड़े हैं लेप्र साइड में तुम अबना स्लीपर उतार सकते हैं यहां देखो स्लीपर उतारने के लिए बना है और यहां अंदर हाथ दोने के लिए बना है स्लीपर उतार के हाथ पर दो के अराम से सीधा अंदर चलो चलो हम स्लीपर उतारी दिये हैं हाथ पर धुली हैं अब चलते अंदर अब यहां लिखा है फोटो लेना मना है चलो जो अच्छा ही होगा यहां दे चलते अंदर पुरा अंदर मंदीर है अब यह देखो बहुत ही प्यारा विए एक देख रहो ना एक नंबर है ना मजा आ गया अधवान भाई मजा आ गया और स्री रेनु के स्वर महादेव मंदीर जो है वो रेनु कुट सोन भद्र में rou gust को चलते हैं अंदर कं यह जो दीख रहा है तो मैं सामने जहां पर यंक Vine हैं यह पुरा वाटर, फॉडल है वहां कि आदो मुदेव मूद्ड यह यह होगी फिरहां उन्दर बानिफ्र मैगा फीर यह पूरा है कि मंदी परिशत में दर्शन दोरान यहां सूचना लिख सूचना अपना तुम लोग पढ़ लो और चलो चलते हैं अंदर अंदर चलते हैं अधा सीड़ी चड़ के उपपर आये हैं आधा सीड़ी अभी उपर चड़ना है और चलो चलते हैं यहां देखो कुछ डिटेल लिखा है मंदिर के बारे में पढ़ लो कि देख रहो इतना सीड़ी चड़के महां से यहां तक आए हैं और यहां भी देखो कुछ सूचना लिखा है पढ़ सकते हो तुम पढ़ना चौतों बाकि पुरांदर मंदीर हैं देखो पीछे देखा बैक्राउंड तुम्हारा अंदर जो भी है कि इधर तुम्हारा पुरा गार्डेन टाइप का है कि सामने संकर भगवान का मंदीर छोटा था है और चलो इसका पूजा कलने पहले हैं मैं मंदिर गया अंदर यह महादेव यह नंदी जी और यहां थे एंट्री हुआ था है चलो निकलते हैं बाहरा कि जी तुम्हारा नंदी जी बैठेंगे और इसके ठीक सामने अंदर महादेव बैठें इसके ठीक सामने यहां सीड़ी था इस सीड़ी से चरते वह उपर मैंने दर्शन किया अब दर्शन करने के बाद यह इधर से तुम्हारा ऐसे पुरा घुमने वाला एरिया है और चलो घुमते हैं और तुम्हें घुमाते हैं और इस समय संसेट टाइम हो रहा है अभी तुम्हें संसेट दिखाते हैं एक नंबर संसेट है भाई तुम देखो बोलोगे क्या चीद देखा दी अन्वे भाई देखरो नहीं पूरा एरिया देखो दूर दूर तक का पहाड नजरा रहा है वैसे मैं तुम्हें एक चीज बता दू डिटेल के लिए कि सोन भद्र डिख्टिक में जो पहाड है उसको पहाड नहीं करते हैं उसको पठार करते हैं क्योंकि पहाड जो होता है वो ट्रेंगल सेब में उचा उचा होता है लेकिन ज पहाड नहीं है यह सीर मैं तुम लोग को clear कर दे रहा हूं बाकि बोलने को तो लोग बोलते हैं नहीं यार पहाड है पहाड है लेकिन यार लीगली मैंने गूगल पे सर्च किया था तो मुझे पता चला कि सोन भद्र डिक्ष्टिक में रुको बता रहे हैं पहले तुम ये देख लो ए भाई एक नमबर फिर मैंने गूगल पे सर्च करके पता किया तो वहाँ दे पता चला कि हमारे सोन भद्र डिस्टिक में पहाड नहीं है पठार है बाकि यह तुम्हारा पूरा पीछे का एरिया अभी तुम्हें पीछे का एरिया इधर का एरिया दिखाते हैं रुको देखना और आगे चले जल्दी जल्दी चलना चाहिए दो मेरे भाई ये देखो यार क्या एक नंबर है जागे और ये तुम्हारा देखो जूमिंग कैमरा लगा है इसको बोलते है इस्ट्रा जूमिंग कैमरा जो यहां लगा हुआ है मंदिर में बाकी तुम्हारा आगे दिखाते हैं तुम्हें और चीछ अधिकर पूरा इदम अंदर जंगल-ंगल साइट का है यह पानी वानी गिरा है बायद हो श्री रेनु के स्वर महादेव मंदिर के पीछे के साइड का इरिया और बीच में मंदिर है चारो तरब घास है अराम से इंसान बैठ के जो भी करना है कर सकता है लेकिन यहां दो चीज मना है पहला चीज यह यहां आप क्या नाम है फूल पती नहीं तोड सकते हैं और दूसरा चीज यह कि यहां लिखा तो है फोटो वीडियो एलाउड नहीं लेकिन एलाउड दोनों है बागी यहां देको लिखा है बुछ यहां जाना मना नहीं है प्रवेश वर्जित है यह लिखा है न वर्जित है तुम्हें हम यह बता रहे थे कि स्री रेनु केस्वर महादेव मंदिर जो है रेनु कूट सोन भद्र में वहां पे एंट्री करते ही लिखा है कि फोटो वीडियो एलाउड नहीं है और फूल तोड़ना मना है तो अंदर तो जो भी पेड़ पोधे हैं उनको तोड़ना मना है यह तो लीगल है और दूसरा जो लिखा है फोटो वीडियो एलाउड नहीं है तो फोटो वीडियो भाई दोनों एलाउड है दोनों तुम्हारा हम से ले सकते हो लेकिन हाँ पूछ के तुम्हें लेना है कि लेना है या नहीं बाकि तुम्हारा सन पता नहीं रख रहा है रेनूकूट में कोई फैक्ٹरी है जिसको नियुकान दिखाने पाएंव गांच दम्हये इंशे्चि के मंधीर का यह से तुम्हारा एंट्री गए थे वहां वहां से एंट्री के दिए यहां पुरा मंदिर है यह तुम्हारा साइड कोने कोने मैंने घुम लिया यह बीच का पुरा एरिया घासवाद और सामने यहां है कुछ गर्स की ग्रूप बैठी इंज्वाइ कर रहे हैं अपना अब बाकि यह सब पुरा एरिया है यह मुझे बहुत प्यारा लगा अब यह मैं दिखा रहा हुँ तो यह मुझे बहुत प्यारा लगा था भाई एक नंबर बागी चलो भाई जैसे यह एंट्री करोगे लेप साइड में और यह राइट साइड में जूता चपल उतार के हाथ धोने के लिए बना हुआ है उसके बाद सीधे उपर चड़ जाओगे मंदिर के लिए सोन पंप जो चुर्क सोन भद्र में है और यहां देखो सामने से एंट्री है ऐसे पुरा घूम के आओगे तो यह है तुम्हारा फिर इधर ते तुम निकल के उधर साइड भी जा सकते हो और यह देखो व्यूँ यह एक नंबर व्यूँ है भाई रहो ना यह देखो यह देखो सामने सोन नदी है इसके ठीक सामने उस पट्री में रेल्वे लाइन है सिंगल वह भी इलेक्ट्रोनिक्स वाला और यह पूरा सोन पंप है यह देखो व्यूँ है एक नंबर है गां आैंट है यह जो रूड है न दो हूं यह टेखो यह सामने मंदिर देख cięए हो इस मंदिर से युअ कटते कटते ही नीचे गया है लेकिन इससे नीचे इस वाले रूड पे जाना एलाउड नहीं है पब्लिक का लेकिन तब भी पब्लिक जबरजластी जाती है लेकिन मेरे ख्याल से जब गौर्मेन्ट और उस्तरप्रदेश ने इसमें जाना एलाउड नहीं किया पब्लिक को तो पब्लिक को नहीं जाना चाहिए वागी को यह डेकर हो ना यह राजिकी containing college सोन बद्र का आब इधर निकलते हैं बाहर हुआ तटोज़ोन पंप का यह सारा पानी जो है पानी सोन पंप जो पानी jub के नहर में डालताफिस कि वो सोल में लगग है और सशुर। नहर में बहुत ज्यादा है इस वाज़े से सोन नदी यहां पर पानी सोन पाम्प वाले ने बन कर दिया यह पूरा सुखा है देख रहो पूरा सुखा हुआ है यही है बस यही एतना विउ हैं बाकी देख रहो ठोल तुम अब fera शूखा ही पंपने सोन नदी का पानी जो है रोक दिया तब ही एदवा खाली वर्ना यह पूरा जानते पूरा यहां तक यहां तक लपा लप भरा रहता है और यह देखो संग आगेदम चमक रहा है मूँपे मेरे लेकिन तुम्हारा भाई स्मार्टी बोय है चस्मासमा लगा अगेदम टन रहता है यह देखो राजी की इंजिंग्मिन कॉलेज है और यह है तुम्हारा सोन भद्र का पुलिस लाइन बागि ये तुम्हारा व्यू है ऐसे तुम देख सकत हो उस मंदिर के पास एक और दो अंकल लोग बैठे थे अब इधर से पूरा इधर से पूरा ऐसे सीधे जाओगे सीधे जाने के बाद सामने चुर्क फैक्ट्री है जेपी सिमेंट का उजी से फिर तुम निकल जाओगे बाहर यह वी लोडी इस्टोन का में गेट वहां जैसे एंट्री करते हो पूरा आओगे यह सामने देखो वी लोडी स्टोन है यह पुराने जवाने से राजा थे जिनोंने क्या नाम है अपन में से काड़ दिये थे और यहां देखो कुछ महसपूर जहां लिखी है पढ़ लेना तुम लोग अपना बाकी भाई यहां पे बंदर और लंगूर बहुत ज्यादा है इसी देखो अपना समान जो है समहाल के रखना ना बागी चलो आओ तुमें अंदर चलके कुछ दिखा कि यह देखो कि देख रहे हो ना यही है पहाड़ आओ उधर सट ते तुम लोग को दिखाते हैं कि आई देखो यह पत्थर है जो पुराने जवाने के कोई राजा थे इन्हों अपने घोड़े पर सवार होके बीच में से यह पत्थर को सलवार से काट दिया था और एक पीछे यह पुरा बैठने को बना है यह सब अभी बन रहा है फिर से तो अभी तुट फुट गया था वागी उधर देखो कितना मस्त वीव है उधर चलते हैं भाई यह दो को इधर ते इधर आ गाया है और सोन भद्र जिले के जो पुलीस है वो बंदर और लंगुर के अभी इनको बनाना बागी है अभी हमें लग रहा है काफी धीरे धीरे इन लोग का काम चल रहा है बागी उधर तुम्हारा वीव आपि अधर एक नंबर भाई तुम्हारा बंदर और लंगुर मज तब ना खा रहे हैं अब भाई किजी बाईक खड़ी होगी अब जिसको बाईक लेने जाना होगा ना बड़ा दिक्कत होगा सब सोचेंगे मैं मारे है फेस्बूप इंस्टाग्राम टेलीग्राम ठ्रेड ट्विटर और वाट्सप पे फॉलो नहीं किये हो तो जाके करो और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना एक प्यारा सब्सक्राइब करना और वीडियो को सेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को अल करना